हाय फ्रेंड, Meri MAA ki rasoi में आप लोग का स्वागत है। आज मैं आप लोग को बताऊँगी थोड़ा बहुत अगर सब्ज़ी बच जाती है, कुछ नहीं समझ में आता क्या बनाऊँ तो उसके लिए मैं वीडियो लाई हूँ। देखना मेरा थोड़ा से लौकी बच गया है, इसे मैं छिलका हटा लूँगी और इसे मैं बारीक बारीक पीस में, इसे गोल पीस में लौकी के सारे कट कर लूँगी। उसके बाद थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा इसमें हल्दी डाल के इसे रखूँगी, इसे अच्छे से मिला के इसे मैं कर दूँगी, साइड में कर दूँगी। इधर मैं ली हूँ चार पाँच मशरूम है, बच गया था। इसमें गर्म पानी डाल के धो लेना है और जो ऊपर वाला है भाग, इसमें थोड़ा हल्का इससे चाकू से ऐसे ऐसे इसको निकाल लेना है। अगर फ्रेश है तो कोई बात नहीं, और फिर इसे अच्छे से धो के तीन चार पानी कट कर लेंगे। सारे मशरूम कट करके एक चॉपर में डाल लेंगे। इसमें प्याज एक ली हूँ काट के, लहसुन की कलियाँ है, तीन चार हरी मिर्ची है। इसे ढक्कन लगा के इसे चॉप कर लेंगे, क्योंकि हम मिक्सी में पीसेंगे तो इसमें ज़्यादा बारीक हो जाए। देखना हमारा ये दरदरा पूरा ये रेडी हो गया। एक फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल डालेंगे, जीरा डालेंगे और इसे हाई फ्लेम पे इसे फ्राई कर देंगे। थोड़ा सा धनिया पाउडर, गरम मसाला है और थोड़ा सा चाट मसाला, काली मिर्च इसे डाल के हल्का सा इसे रोस्ट कर लेंगे। और नमक गैस बंद करने के बाद में नमक डालना, नहीं तो इसमें पानी निकलेगा। अब इसे एक प्लेट में इसे बाहर निकाल लेंगे। जो नमक हल्दी लगाई थी लौकी में, इसके ऊपर सारे मिश्रण को इसे दोनों में जोड़ देना है। सारा बन के रेडी हो गया है। फिर एक बाउल ली हूँ, इसमें बेसन है, थोड़ा हल्दी डालना है, नमक और थोड़ा से अगर तीखा खाते हो तो मिर्ची भी डाल देना है। फिर पानी डाल के इसे घोल बना लेना है। घोल में इसे डिप कर देना है। लौकी के डिप करने के बाद इसे हाई फ्लेम पे इसे तल देना है, क्योंकि मीडियम अगर हम करेंगे तो इसमें तेल लगेगा। अगर हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी तेल नहीं लगता है। सारे पीस के हम इसे फ्राई करके निकाल लेंगे। बाहर आप ऐसे भी खा सकते हो, बहुत मस्त लगता है, लेकिन मैं इसे सब्ज़ी बनाऊंगी। जार में लाल मिर्चा, अदरक, प्याज, कटा हुआ टमाटर दो, लहसुन की कलियाँ है, थोड़ा खोपा है, आप उसका मुरादा भी ले सकते हो। इधर पीस के हमारा रेडी हो गया है। कढ़ाई में तेल है, जीरा है, जो पीसी थी जार में, इसे सारे डाल के इसे अच्छे से भून लेना। गरम मसाला, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, दो चम्मच दही डाल के इसे मसाले को अच्छे से भून लेना है। जो बेसन में बचा था हमारा बाउल में, वो भी इसमें डाल देना है। फिर पानी डाल के, नमक डाल के इसे पका लेना है दस मिनट तक। जब गाढ़ा हो जाए, लास्ट में पकौड़े डालना है। दो मिनट पहले डालना है, उतारने के बाद, ज़्यादा पहले नहीं डालना है। उसके बाद दस मिनट पकाने के बाद में देखना हमारा सब्ज़ी सुबह टेस्टी बन के रेडी हो गई है। आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर करना। फ्रेंड एक बार ट्राई करना और एक प्यारा से कमेंट ज़रूर करना आप लोग।